कभी आज तक के इतिहास में कभी किसी प्रधानमंत्री ने अठारह अठारह घंटे काम किया है। चौबीस में देश का प्रधानमंत्री वही बनेगा जो दूल्हा बारात लेके जाएगा।
हम्म हम्म। तो अमित शाह गृह मंत्री हैं चाणक्य राजनीति के।
ना ना ना, मैं लालू को मानता हूँ भाग गया।
KEJRIWAL बीजेपी के एजेंट हैं।
बिल्कुल बीजेपी का एजेंट है। कभी देश का प्रधानमंत्री इस प्रकार की घिनौनी हरकतें करता है हमारा।
कैसे? क्या घिनौनी हरकत बहुत बड़ा है, आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं।
और मैं खुल के कह देता हूँ। जनता पार्टी में जो महिला ना वही सुरक्षित है, बाकी देश में कोई सुरक्षित नहीं है महिला। विपक्ष में रहते हुए तुम सारे देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हो, ऐसे कभी लड़ाई होती है क्या?
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. इस वक्त दिल्ली में हूँ। लगातार विपक्ष की बैठक हो रही है, लेकिन अभी तक उभर के कोई चेहरा सामने नहीं आया है कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा। लगातार विपक्ष में घमासान चल रहा है कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा। विपक्ष अभी भी इसी में उलझा हुआ है। हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर, अपना नाम सबसे पहले बता दीजिए।
मैं एनसीआर दिल्ली हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, हरपाल सिंह नाम मेरा है।
जी। जी।
और मैं आपकी मीडिया चैनल सभी भाई बंधु पत्रकार बंधु भाइयों की तरफ से मेरा सबको नमस्कार है।
जी। जी।
अगर कोई आपका देश के प्रति कोई इशू है, कोई पूछना चाहते हैं तो मैं उसका जवाब देने के लिए संसद हूँ।
सबसे पहले दर्शकों को अपना नाम आप बता दीजिए।
दर्शकों को नाम तो बता दिया, हरपाल सिंह नाम है मेरा, समाज सेवी आदमी हूँ मैं।
जी। जी। किस प्रकार की सेवाएं करते हैं आप?
मैं इस तरह इस प्रकार की सेवा करता हूँ जहाँ दबे कुचले शोषित पिछड़ा दलित आदिवासी लोगों के ऊपर कोई घिनौनियाँ हरकतें होती है, जो नाइंसाफ़ी होती है, उनको सुधारने का काम मैं करता हूँ।
हम्म। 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 तो देश में प्रधानमंत्री का डंका बज रहा है, पूरे विदेश का दौरा कर रहे हैं और आप दबे कुचले की बात कर रहे हैं।
दबे कुचले की जो आवाज़ उठाएगा वही तो देश के का प्रधानमंत्री कहलाएगा। आप ऐसे आदमी का नाम मेरे सामने ले रहे हो, भारतीय जनता पार्टी के जो नरेंद्र सिंह Modi है प्रधानमंत्री, वो देश के प्रधानमंत्री, हमें शोभा है कि दो बार उनको देश के नुमाइंदे हमने चुने हैं, देश के प्रधानमंत्री, और दो बार जब चुने हैं तो हमने इस आशा के साथ उसको प्रधानमंत्री बनाया था, दबे कुचले गरीब समाज लोगों की एक आवाज़ बन के देश का प्रधानमंत्री उनकी रक्षा करे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मुझे तो पता लग रहा है कि भी देश का प्रधानमंत्री इस प्रकार की घिनौनी हरकतें करता है हमारा माननीय नरेंद्र Modi जी।
हम्म। क्या घिनौनी हरकत बहुत बड़ा है, आप इल्जाम लगा रहे हैं घिनौनी हरकत।
और घिनौनी हरकत का जवाब ये है कि आप ज़्यादा नाम मेरे से खुल कर ना बात कर, खुल कर ना कमाना चाहते हो तो मैं खुल कर कह देता हूँ।
हम्म।
आप किसी भी स्टेट में चले जाओ, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पुड़ीसा, जो भी हमारे हिंदुस्तान के जो स्टेट है, हर जगह बेटियों के साथ महिला की बात करता था कि महिला सम्मान, महिला दिवस, महिलाओं के साथ कितना घिनौना काम इस सरकार में हो रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
बलात्कार से लेके लड़कियों की इज्जत आबरू पर।
हम्म। पहले नहीं होता था, बल्कि अब प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं हम सुधार किए हैं, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिला सुरक्षा की।
महिला शक्ति संघ की बात वो इसलिए करता जो भारतीय जनता पार्टी में जो महिला ना वही सुरक्षित है, बाकी देश में कोई सुरक्षित नहीं है महिला।
हम्म।
ये मैं आपसे मीडिया के चैनल से बताना चाहता हूँ, जिसके पीछे टैग लगा है ये भारतीय जनता पार्टी की महिला वही सुरक्षित है, बाकी देश में ना नारी का सम्मान है, ना देश में कोई विकास का रोजगार का सम्मान है, कोई नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब किसी प्रकार का कोई वो खेल नहीं चल रहा है, सिर्फ इसमें तो ये खेल चल रहा है।
हम्म। हम्म।
अगर कोई इस प्रधानमंत्री के ऊपर कोई आवाज़ उठाएगा उसके पीछे ईडी cbi लगा देता है, लोग घबरा जाते हैं, घबरा के ना जो अपनी बात को वापस ले।
हम्म। लोग घबराते क्यों हैं? भ्रष्ट हैं, करप्ट हैं, तभी तो घबराते हैं।
वो इसलिए घबराते हैं ना, उनका दिल छोटा है, कमज़ोर दिल है, क्योंकि वो डरपोक राजनेता है।
हम्म, हम्म। विपक्ष के लोग कमजोर हैं, डरपोक हैं।
विपक्ष के लोगों में कमजोरी तो है, मैं मानता हूँ, लेकिन इस तरह से विपक्ष एक होने की बात करता है तो ऐसे विपक्ष एक नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
विपक्ष जब एक हो सकता जब देश की बात होगी, जब ये भारत देश की बात होगी, जब इस संविधान को बचाने की बात होगी, तभी तो ये विपक्ष एक होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये विपक्ष एक होने की बात जो करते हैं, ये विपक्ष को तोड़ने का काम करते हैं।
हम्म।
अगर देश के राजा के साथ कोई लड़ेगा तो एक ही अखाड़े में एक ही पहलवान होता है।
हम्म।
अब तुम विपक्ष में रहते हुए तुम सारे देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हो, ऐसे कभी लड़ाई होती है क्या?
हम्म। हम्म।
कभी लड़ाई आपने देखी है? जब कबड्डी का जो खिलाड़ी मैदान में होता है तो वो एक खिलाड़ी को भेजता है सेना बना के, सेनापति बना के, तुम जाओ और वहाँ हाथ मिला के आओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब वो हाथ मिला के आता है तो वो हाथ मिला के और जब जांघों पर अपना हाथ मारता है तभी वो बाहुबली कहा जाता है।
हम्म।
तो विपक्ष को जो बाहुबली का दर्जा तो मैं जब दे सकता हूँ जो विपक्ष में एक नेता चुन के जो देश की रक्षा कर सकता है, जो देश की आवाज़ बन के लोगों पर राज कर सकता है।
हम्म।
मैं वो ऐसे देश के प्रधानमंत्री को देखना चाहता हूँ जो देश के लिए आम लोगों से जुड़ा हुआ हो, आम लोगों के बीच में रहता हो, आम लोगों के दुख सुख की बात करता हो, उसको मैं विपक्ष का नेता हूँ, विपक्ष का देश का प्रधानमंत्री बनाना चाहता हूँ। ये बात।
कोई व्यक्ति है आपकी नजर में ऐसा जो विपक्ष का चेहरा बने प्रधानमंत्री का?
देश का प्रधानमंत्री वो बनेगा जो देश में लोगों के बीच में रहता हो, वो किसी भी पार्टी का हो, किसी भी पार्टी का हो, व्यक्तिगत कोई पार्टी से मेरा कोई लेना देना नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं एक सामाजिक व्यक्ति हूँ।
हम्म।
मैं ये चाहता हूँ देश में वो राज करे जो देश के हित की बात करे, ऐसा ना हो।
हम्म। तो सब प्रधानमंत्री से ज्यादा कोई देश हित की बात करता है क्या? प्रधानमंत्री कितना देश हित की बात करते हैं, अट्ठारह अट्ठारह घंटे काम करते हैं।
आप जो ये पत्रकार, जो ये सोशल मीडिया का जो आप ड्रामा करते हो, प्रधानमंत्री की हवा हवा फायर करते हो, कभी आज तक के इतिहास में कभी किसी प्रधानमंत्री ने अठारह अठारह घंटे काम किया है?
हम्म। हम्म।
अठारह घंटे काम करने का क्या मतलब?
इतिहास का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं प्रधानमंत्री जी।
क्या इतिहास, प्रधानमंत्री जी क्या इतिहास का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं?
हम्म।
हिंदुओं को मुसलमान से लड़ा दो, ठाकुरों को बनियाओं से लड़ा दो, हरियाणा में गैर जाट नॉन जाट कर दो, हैं, गुजरात में पटेल अन्य पटेल लड़ा दो, राजस्थान में मीणा गुर्जर लड़ा दो।
हम्म। हम्म।
ये मतलब अठारह अठारह घंटे का काम होता है। आपने देखा कहीं भाईचारा है पूरे देश में?
ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप, बड़ा आरोप लगा रहे हैं।
है? आरोप क्या है? ये सत्य है ये बात? इस बात में कोई कमी हो तो बताओ, आप सर्वे कर लीजिए, आप गांव-गांव जाके पूछिए, राजस्थान में मीणा गुज्जर, हरियाणा में नॉन जाट।
सबका साथ सबका विकास।
मेरा तो कोई विकास होया नहीं, आपका हो तो विकास मुझे बता दे, आपका विकास होया हो तो मैं भी मान लूँगा।
लेकिन ये तो Modi जी बोलते हैं सबका साथ सबका विकास।
हैं? जब मैंने बता दिया Modi जी उनका विकास करते हैं जिनके पीछे भारतीय जनता पार्टी का टैग लगा होता है, जो IT cell के जो लोग उनके मुखबर पब्लिक ग्राउंड में रहते हैं, सिर्फ उन्हीं का विकास हुआ है, आम लोगों का विकास नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
वो लोग बोल रहे हैं नौ साल बेमिसाल।
नौ साल में भी साल, नौ साल बेमिसाल का मतलब तो फिर इस देश में जो है ना सत्तर साल जो पचास पचपन साल जो राज करा जिन नेताओं ने, उनका कोई सर नहीं है, उनका कोई नाम नहीं है।
हम्म।
है ऐसी ऐसी कोई ऐसी कोई एक नई चीज बता दो प्रधानमंत्री ने इतिहास में ये नया अध्यादेश ही देश में लागू करा है जिससे देश में बहुत बड़ा सम्राट हिंदुस्तान का आ जाए।
तो सत्तर साल सत्तर साल का नाम तो
कोई ऐसी चीज बता दे जो प्रधानमंत्री ने देश के हित में कोई नई डिग्री कॉलेज खोला हो, बताओ आप।
बीजेपी वाले ये कहते हैं विपक्ष के पास कोई चेहरा नहीं है, अगर आपको है पता तो आप उसे बताइए कि कौन है।
विपक्ष का चेहरा क्यों नहीं है? विपक्ष का, देखो मैं बताऊंगा, विपक्ष का
विपक्ष के लोग शादी विवाह का बात कर रहे हैं। लालू यादव कहते हैं कि Rahul गांधी शादी कीजिए, हम लोग बाराती बनेंगे।
रा,
वहां शादी विवाह का बात चल रहा है।
Rahul गांधी की आपको बात नहीं, सॉरी, लालू प्रसाद जी ने जो टिप्पणी करी थी, अब्दुल्ला बने हम बारात, आप उसका इशारा नहीं समझे आप, वो, वो मैं समझाऊंगा ना भाई।
हम्म। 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 हम्म, आप समझाइए। हम्म।
लालू तो अपनी रिश्तेदारी जोड़ने में लग रहा है, वो तो अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
अगर लालू का रिश्ता Rahul से जुड़ता है तो दूल्हा भी बढ़ सकता है, बाराती भी बढ़ सकता है, उसके पास तो ऑप्शन है।
हम्म। हम्म।
लालू जो है माइंडेड आदमी है, माइंडेड का मतलब वो राजनीति का चाणक्य है।
हम्म।
वो तो अगर दो मिनट प्रधानमंत्री ने
वो तो अमित शाह गृह मंत्री हैं, चाणक्य राजनीति के।
ना ना ना, मैं लालू को मानता हूँ चाणक्य का राजनीति, वो इसलिए मानता हूँ, या तो पाँच मिनट बाइट करा दो दोनों के आपस में, प्रधानमंत्री की और लालू जी की, या अमित शाह की लालू जी की, जो जीतेगा वही देश का सिकंदर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लालू ने जो को गलत थोड़ी कहा, लालू ने बिल्कुल ठीक कहा।
हम्म।
लालू ने सोच समझ कर ने ये सवाल रखा है। अब लोग माने या ना माने वो उनकी मर्जी, लालू जी ने जो बात कही हो तो अच्छी कही है, अगर समझो ना समझो उनकी मर्जी।
मतलब इशारे इशारे में बता दिया।
लेकिन अब वो एक और पाखंडी बाबा गया था, पाखंडी बाबा जो KEJRIWAL, वो बीजेपी का एक एजेंट था, उसकी भड़क जो लोगों ने पता लगी तो वो फिर मैदान छोड़ के भाग गया।
हम्म। हम्म। KEJRIWAL बीजेपी के एजेंट हैं।
बिल्कुल बीजेपी का एजेंट है।
कैसे?
आप मुझे, आपको हो तो मैं बता देता हूँ कैसे बीजेपी का एजेंट है।
हम्म।
जब इसकी KEJRIWAL की कोई चिट्ठी फाइल खुलती है तो ये फिर पीएम साहब से बात करता है, फिर अमित शाह से दुआ सलाम भी करता है, फिर ये गुलदस्ता भी दे के आता है, फिर करता है देश के हित की बात।
हम्म। हम्म। वही KEJRIWAL कहते हैं चौथी पास राजा।
चौथी पास राजा वो कौन से डिग्री कर रहा है? वो सबसे बड़ा बेईमान डिग्री कर करा हुआ जो इनकम टैक्स का आईआरएस था, वो सारी इनकम टैक्स की फाइलों को चुरा के और देश की पोल खोलता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब वो शीला दीक्षित की पोल खोलता था, शीला दीक्षित की जो पोल खोलता था, शीला ने जो दिल्ली में काम करा है उसके बराबर इसने दो परसेंट काम करा हो तो बता दो शीला की कहाँ उठ करेगा ये।
हम्म। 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 फ्री बसें चल रही हैं, चमचमाती सड़कें, फ्री बिजली, क्या क्या नहीं किया KEJRIWAL ने?
अच्छा, फ्री बस से चमचमाती दिल्ली, आज बारिश हो रही है दिल्ली में, कितना बुरा हाल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको जाके देखो, बाहरी दिल्ली में जाके देखो, त्रिलोकपुरी जाओ, सुल्तानपुरी जाओ, मंग-, मंगोलपुरी जाओ, ये बाहर का जो नई दिल्ली से जो बाहर का एरिया है, कितना बुरा हाल है, कितना बुरा हाल है।
हम्म। हम्म।
उसने अपने तो पर्दे लगवा लिया आठ आठ लाख की, औरों की ऐसी तैसी कर दी।
हम्म।
KEJRIWAL बीजेपी का एजेंट है।
हम्म।
अगर KEJRIWAL ये पूछना चाहता हो ना, उसका मेरे पास प्रूफ है, वीडियो है।
हम्म।
क्योंकि जब उसके ऊपर को शिकंजा कसा जाता है, वो पीएम से भी बात करता है और गृह मंत्री से भी बात करता है।
हम्म।
ये जो है ना,
कट्टर ईमानदार हैं KEJRIWAL.
मोटा तो हो गया, बहुत ज़्यादा मोटा होगा। पहले तो टीबी हो रही थी उसके, और इतना बेंगलोर इलाज करा हुआ था, इलाज करा हुआ था ना, बेंगलोर में इलाज करा रहा था ना, है। जब उसने कसम खाई थी बेटी की, बेटे की, बंगला नहीं लूँगा, गाड़ी नहीं लूँगा, सिक्योरिटी नहीं लूँगा, वीआईपी कल्चर नहीं करूँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज वो इतना वीआईपी खास हो गया, आम आदमी से इतना वीआईपी खास हो गया कि देश में उससे बड़ा वीआईपी खास कोई आदमी है।
हम्म।
वो तो प्रोटोकॉल
हम्म।
अच्छा, क्या का प्रोटोकॉल है भाई?
मेंटेन कर रहे हैं।
प्रोटोकॉल मुझे बताइए।
सीएम है, मार देंगे कोई,
कौन मार देगा उसको? कौन मार देगा भाई?
इसलिए तो वो प्रोटोकॉल मेंटेन।
और उसकी आ रही होगी तो वैसे ना मर जाएगा। जब परमात्मा ने उसकी दे रखी होगी मरने की तो घर बैठा बैठा मर जाएगा। जनता के बीच में अब क्यों नहीं जाता, लोगों के बीच में अब क्यों नहीं घूमता? अब वो खास हो गया। जब तो कसम खाता था यहाँ JANTAR MANTAR में बैठ के, रामलीला मैदान में बैठ के, हैं, किस बात की सुविधा कर रहा हो बताइए? दिल्ली का सत्यानाश कर दिया। कोई फ्लाईओवर बनाए हो, कोई कॉलेज खोल लिया हो, हैं, कोई भाई पटड़ी रेडी पटड़ी वालों को कोई सुविधा दी हो, कोई ऑटो रिक्शा वालों का
जहाँ झुग्गी वहीं मकान।
जहाँ झुग्गी वही मकान, कौन सा मकान बनवा दिया मुझे बताओ। ये झुग्गी दे सामने ये मेरे ख्याल से पंद्रह साल बीस साल से मैं देख रहा हूँ, जब से वो शीला गई है, जब से इन झुग्गियों का बेड़ा गर्क हो गया। जबकि KEJRIWAL यहीं से प्रॉपर भी यहाँ का विधायक है, कभी इन लोगों के बीच में आता हो तो बताइए।
हम्म। चौबीस में चौबीस में प्रधानमंत्री कौन बनेगा?
चौबीस में देश का प्रधानमंत्री वही बनेगा जो दूल्हा बारात लेके जाएगा,
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा लालू लालू ने जो सारा किया है मतलब
ठीक है, वही।
लालू जी की बात सही है।
अरे भाई आप लालू जी का नहीं नहीं आप आप मेरी बात सुनो, लालू जी के पीछे क्यों पड़े हुए हो आप?
हाँ आप समझे समझे समझे। नहीं नहीं।
लालू जी तो चाणक्य है राजनीति का।
नहीं नहीं वो दूल्हा जो बनाने की बात हुई थी इसका मतलब
नहीं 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 भाई आप देखो लालू जी के पीछे मत पड़ो। पटना में जो मीटिंग थी, पटना में जो विपक्ष की मीटिंग थी,
हाँ हाँ
हम्म।
ठीक है, उसमें दो ही बात रखनी थी कि देश के प्रधानमंत्री की दिशा क्या हो, देश के प्रधानमंत्री का नाम क्या हो, देश के प्रधानमंत्री की गरिमा कितनी हो, देश के प्रधानमंत्री की ऊंचाई कितनी हो।
हाँ हम्म हम्म हम्म
तो वो आप देश ने सबको पता है इस बारे में, देश ने हर चीज़ का पता है, ऐसा नहीं नहीं पता।
हम्म। लेकिन आप डरते क्यों नाम लेने से?
नाम लेने से कहा भैया मैं डर, अरे विपक्ष का चेहरा बता दो, आने वाला टाइम आएगा तो बता देंगे।
कहिए खुल के विपक्ष में ये चेहरा है।
दे विपक्ष का चेहरा मैं आपको बताता हूँ,
नहीं तो अभी बताने में क्या दिक्कत आ रही है आपको?
जनता भ्रमित है, देखिएगा प्रधानमंत्री Modi ही बनेंगे।
विपक्ष का चेहरा देखो मैं अभी आपको खुल के बता देता हूँ, लेकिन पत्ते लगो कर रखूंगा।
हाँ
हम्म।
विपक्ष का चेहरा वो होगा जिसका परिवार, जिसका कुनबा बढ़ेगा।
हाँ हाँ।
अगर भाई भाई अलग हो गए हैं, अगर भाई भाई एक हो जाएंगे तो फिर तो राजा कौन होगा और कौन नहीं होगा तो समय बताएगा फिर।
तो आप लोग देख सकते हैं, इनका साफ कहना है कि राजा कौन होगा वो तो वक्त बताएगा।
विपक्ष तो फैला पड़ा है ना। विपक्ष तो फैला हुआ है ना।
देश की राजनीति जो है दिल्ली से ही तय होती है, कौन र-, प्रधानमंत्री बनेगा, कौन देश पे राज करेगा। इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।